हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ अपडेट है, उस पर बात करते हैं। तो पहली अपडेट कोवैक्सीन को लेकर है। तो कोवैक्सीन को अभी डब्ल्यू एच ओ ने मान्यता नहीं दी है, अप्रूवल नहीं दी है और हर बार भारत बायोटेक से कुछ ना कुछ नई डिमांड करके तारीख को आगे बढ़ा दिया जाता है और नई मीटिंग की तारीख फिक्स कर दी जाती है। नई मीटिंग की तारीख 3 नवंबर फिक्स की गई है, लेकिन उससे पहले एक अच्छी खबर आई है ओमान की तरफ से। ओमान ने कोवैक्सीन वालों को अलाउड करने का फैसला किया है। ये ट्वीट भारतीय एम्बेसी ने किया है। उन्होंने खुद ट्वीट करके जानकारी दी है कि ओमान ने कोवैक्सीन वालों को अलाउ कर दिया है, कोवैक्सीन को अप्रूवल दिया है कि कोवैक्सीन वाले इंडिया से ओमान के लिए ट्रेवल कर सकते, आ सकते हैं, उन्हें क्वारंटीन भी नहीं रहना होगा। इससे पहले दोस्तों जो इंडिया में कोविशील्ड वैक्सीन लगवा चुके थे उन्हीं लोगों को ओमान ट्रेवल करने के लिए परमिशन थी विदाउट क्वारंटीन, लेकिन अब कोवैक्सीन का भी नाम इसमें जुड़ गया है कि कोवैक्सीन वाले भी ओमान डायरेक्ट ट्रेवल कर सकते हैं, ओमान आ सकते हैं, किसी भी तरह से उनको क्वारंटीन रहने की ज़रूरत नहीं है ओमान में। तो ओमान की तरफ से ये दोस्तों बहुत अच्छी खबर आई है। इस फैसले के बाद, ओमान गवर्नमेंट के इस फैसले के बाद भारतीय एम्बेसी ने ओमान गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा किया है। तो बहरहाल दोस्तों, ओमान अगर आप जाना चाहते हैं तो अगर आप ने कोवैक्सीन लगवा ली है तो भी अब आप ओमान जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ओमान का टिकट बहुत ही डाउन हो गया है। अब तक जो टिकट 35 से 40 हज़ार के दरमियान था वो टिकट सीधे 15 से 16 हज़ार के बीच में आ चुका है। ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अभी तक टिकट बहुत महंगे थे, लेकिन ओमान के टिकट बहुत ही सस्ते हो चुके हैं। तो अगर आप ओमान के लिए ट्रेवल करना चाहते हैं, चाहे नए वीज़ा पर जाना चाहते हैं या फिर चाहे आप छुट्टी पर आए हुए हों, तो ओमान के लिए अब आप बहुत आराम के साथ ट्रेवल कर सकते हैं। चाहे आपने कोविशील्ड लगवाई हो या कोवैक्सीन लगवाई हो, तो 14 से 15 हज़ार, 16 हज़ार ऐसे करके अब टिकट हो चुके हैं। तो अब आप आराम के साथ ओमान जाइए। इसी के साथ में दोस्तों कोवैक्सीन लगवाने वालों को एक जानकारी और दे दूं कि जो भी लोग दुबई जाना चाहते हैं, इंडिया से दुबई जाना चाहते हैं, अगर उन्होंने कोवैक्सीन लगवा ली है तो भी वो दुबई जा सकते हैं। लेकिन आपको बस थोड़ा ये ध्यान रखना होगा, जो भी आप टिकट लेंगे वो यूएई की एयरलाइंस कंपनियां होनी चाहिए, जैसे fly Dubai, fly Emirates, Etihad airlines, Air Arabia. ऐसे करके अगर आप फ्लाइट का टिकट लेंगे तो आप इंडिया से दुबई भी जा सकते हो कोवैक्सीन लगवाने के बावजूद। लेकिन अगर आप इंडियन फ्लाइट का टिकट लेंगे तो इसकी संभावना ज़्यादा है कि वो आपको बोर्डिंग ना दें, आपका बोर्डिंग ना हो, आपको वापस आना पड़े। तो अगर आपने कोवैक्सीन लगवा ली है और दुबई जाना चाहते हैं तो आप फ्लाई दुबई, इसके अलावा एयर अरबिया, फ्लाई एमिरेट्स और एतिहाद एयरलाइंस का टिकट लेकर आप इंडिया से दुबई जा सकते हो कोवैक्सीन लगवाने के बावजूद। तो बहरहाल दोस्तों ये दुबई को लेकर अपडेट है कि अगर आप दुबई जाना चाहते हैं तो कोवैक्सीन लगवाकर भी आप दुबई जा सकते हो। अगली अपडेट दोस्तों एयर इंडिया की तरफ से आई है। एयर इंडिया दिल्ली और सिडनी के दरमियान 15 नवंबर से डायरेक्ट फ्लाइट शुरू करने जा रही है। पाबंदी हटने के बाद एयर इंडिया की ये डायरेक्ट फ्लाइट सिडनी और दिल्ली के दरमियान फिर शुरू होने जा रही है। फ्लाइट डायरेक्ट होगी दोस्तों। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया की क्वांटस एयरलाइंस 10 साल बाद इंडिया में वापसी कर रही है और दिल्ली सिडनी के दरमियान डायरेक्ट फ्लाइट 6 दिसंबर से शुरू करने जा रही है और अब 15 नवंबर से एयर इंडिया भी फ्लाइट शुरू करने जा रही है दिल्ली और सिडनी के दरमियान डायरेक्ट। तो अगर आप दिल्ली से सिडनी की यात्रा करना चाहते हैं या सिडनी से दिल्ली की यात्रा करना चाहते हैं तो आप एयर इंडिया की फ्लाइट से भी जा सकते हैं। 15 नवंबर से फ्लाइट ऑपरेट होना शुरू हो जाएंगी डायरेक्टली दिल्ली और सिडनी के दरमियान। अगली अपडेट दोस्तों सऊदी के अल जवाजात की तरफ से। तो सऊदी के अल जवाजात ने एक बार फिर ट्वीट करके बताया कि सऊदी में एंट्री करने वालों को बहत्तर घंटे पहले अपना अराइवल का रजिस्ट्रेशन करना होगा, जो कि मुकीम पोर्टल या जिसे आप कुदूम पोर्टल कहते हैं उस पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। यानी अगर आप वैक्सीनेटेड होकर जा रहे हैं, आप रेजिडेंस यानी इकामा होल्डर हैं, तो आपको वैक्सीनेटेड रेजिडेंस पे रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आप नए वीज़ा पर जा रहे हैं तो आपको वैक्सीनेटेड विजिटर पर रजिस्ट्रेशन करना है। तो इस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा बहत्तर घंटे के अंदर, यानी आप फ्लाइट से जा रहे हैं या फिर दुबई से आप अगर बस से जा रहे हैं, जिससे भी आप जा रहे हैं तो उस अराइवल से पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसका प्रिंट आउट आपको अपने साथ में रखना होगा। बहरहाल दोस्तों अभी इंडिया सऊदी फ्लाइट को लेकर नई कोई अपडेट नहीं है, जैसे कोई अपडेट आएगी तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। आगे दोस्तों फिर मिलेंगे, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।